हमारी प्रतिबा चोरे जी और जैन साथ और हमारे अंसारी साथ और उपस्तित सभी सिख्षक गुरुवर्य वीचिस्त मार्गबर के साथी और हमारे कारेक्रम कारेजिया दोलाईज साथ आप कुछ लोग तो बहुत लेका है लेकिन आज ऐसा लगाएगा कुछ अबने मिलती होंगी अब बहुत बिप्टों विस्ता पूर्विक जो चर्चा बता ही उन्होंने प्रस्णार तक किमनर औरने अंसर दिये जो इंताजी सर्थ ने बताया था क्या जो मीठे वाले फल जब बाहर बेज देते हैं और खटते फल जब यहां अपने खाने को मिलके तो उससे मतलब यह नहीं होता इस बात के मेरे को बहुत बड़ा आपको विचार करना है कि जब अच्छे चिक्षक संस्ता में से जब चले जाती है क्यों इसका मतलब यह है कि संस्ता वाले भी उतना पगार नहीं दिये पाते इसलिए वह चिक्षक चले जाती है और शायद यही मतलब उनका अंसर था क्या मतलब जब मीठे फल आप बाहर बेज देते तो अच्छे फल फिर आपने को खाने को मिलके यह बहुत सभी सिक्षकों को यहां बुदाना चाहिए कि जिसे हमारा दिमाग जो इधर उदर घुमते रहता तो अभी कई मतलब अपन उदर ज्यान दे कि बहुत अच्छी बात है शायद मैंने कभी ऐसा सुना नहीं होंगा और ऐसी कभी अच्छे विचार जो भी आपने शुकला जी मैडम ने जो बता है और अंधारी सर ने भी जो बताया चाहिए अच्छे विचार सुनने को मिले बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और मैं एक बात बता दो कि अपना शेत्र में जो विकास हुआ है शिक्षा में हमारा शेत्र बहुत आगया है लेकिन बात यहां तक आत पतलब अच्छी है यहां पर उसके आगे जो पढ़ाई के जो कोर्स आते हैं आप लोग ने जो बता है